हाय फ्रेंड्स, मैं दयाशंकर पांडे और मैं लेके आया हूँ आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो ग्राम समाज और विकास से रिलेटेड है। आपको पता ही होगा कि lekhpal के 8000 पद, आठ हज़ार पचासी एग्जैक्टली आठ हज़ार पचासी पद जो हैं वो आ चुके हैं और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करने वाला है gramin parivesh हमारा। तो gramin parivesh से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, जहाँ तक मुझे लगता है, मैंने बहुत सर्च किया एन सी ई आर टी से और भी स्टैंडर्ड बुक से और कुछ टीचरों का मैंने देखा, तो मैंने वहाँ से एक ब्रीफली नॉलेज निकाला है, एक जो आपके एग्ज़ाम में आ सकता है। मैंने वहाँ पे निकाला है कि gramin parivesh क्या है क्या नहीं, सारी चीज़ें आपको पता ही है कि जो इसमें दिया गया है ग्राम्य समाज एवं विकास, इसमें लगभग 14 से 15 टॉपिक मेंशन किए गए हैं, जिसमें कि ग्राम विकास भारतीय संदर्भ में है, ग्राम विकास कार्यक्रम है, ग्राम विकास योजनाएँ हैं, प्रबंधन है उनका, और इसी तरह शोध प्रणालियाँ हैं, फिर त्रिपंचायती, त्रिपंचायती राज व्यवस्था है, भूमि सुधार है, और केंद्र और राज्य से संबंधित जितने विकास योजनाएँ चल रही हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई हैं। तो मैंने इन सारी चीज़ों का एक एक वीडियो में लगभग 15 मिनट का वीडियो मैं बनाऊंगा एक, उसमें धीरे-धीरे सारी चीज़ें 10 से पंद्रह, पंद्रह से वीडियो में मैं ख़त्म करने का प्रयास करूंगा और मैं यही प्रयास करूंगा कि आपको वो सारी चीज़ें बहुत बेहतर से समझ में आए और मैं बेहतर समझाने का प्रयास करूंगा। तो आज के वीडियो में सामान्य परिचय ये रहा हमारा, और हम आज के वीडियो में क्या देखेंगे, हम सबसे पहले देखेंगे कि lekhpal और पटवारी में अंतर क्या होता है। उसके बाद हम देखेंगे कि lekhpal का पद सोपान क्या होता है और हम जानेंगे कि राजस्व परिषद क्या होती है। फिर कुछ महत्वपूर्ण जो पद, कुछ महत्वपूर्ण जो वक्तव्य हैं कि ग्राम क्या होता है, ग्राम सभा क्या है, पंचायती राज क्या है, ग्राम परिषद क्या है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। बाकी ये सारी चीज़ें हम बाद में भी जानेंगे जब हम पढ़ेंगे क्या, त्रिपंचायती राज व्यवस्था। तो आज के वीडियो में हम देख सबसे पहले यही देखेंगे कि lekhpal और पटवारी में अंतर क्या है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि lekhpal और पटवारी में अंतर क्या होता है। lekhpal और पटवारी के बीच में अगर हम अंतर देखें तो आपको एक चीज़ मैं बता दूं कि lekhpal और पटवारी के बीच में कोई ज़्यादा डिफरेंस है ही नहीं है। एक तरह से कहें कि डिफरेंस है ही नहीं। lekhpal ही पटवारी और पटवारी ही lekhpal है। आपको पता होगा कि शेर शाह सूरी के समय से ही पटवारी नाम चला आ रहा है और अकबर ने भी उसी तरह उसको रखा, पटवारी ही रखा उसको आगे चल करके। लेकिन हुआ क्या कि उन्नीस सौ बावन में उत्तर प्रदेश के अंदर चौधरी चरण सिंह, अ, के, के समय में क्या हुआ कि चौधरी चरण सिंह ने क्या किया कि पटवारी का नाम चेंज करके उन्नीस सौ बावन में और उसका नाम रख दिया lekhpal. सिर्फ ये यूपी में हुआ, हर जगह पे नहीं। आपको पता होगा कि राजस्थान में, राजस्थान वगैरह वाले क्षेत्र में आज भी पटवारी ही चलता है, वहाँ पे पटवारी ही नाम होता है, ठीक है। और साथ ही साथ बहुत से राज्यों में अलग-अलग नाम इनके मिलते हैं, कहीं पे कार नाम मिलते हैं, कहीं पे सोन बोकरू मिलते हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पे तो आपको मिलेगी। तो यहाँ पे हमको सिर्फ इतना ही जानना है कि पटवारी और lekhpal के बीच में कोई बड़ा डिफरेंस होता नहीं है, वो सारी चीज़ें सेम ही हैं और लेखपाल वही कार्य करता है जो पटवारी करता है, वही कार्य होता है इन दोनों का भी। जैसे राजस्व का निरीक्षक करना ग्रामीण क्षेत्रों से रिलेटेड और ज़मीनी करता धरता ये होता है जो क्षेत्र का होता है, ये सारी चीज़ें वही कार्य करता है कि लेखा जोखा ज़मीन का नापना और दाखिल खारिज करवाना, म्यूटेशन, आय, जात, निवास, ये सारी चीज़ें से रिलेटेड कार्य जो होता है वो लेखपाल का होता है। तो लेखपाल और पटवारी में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं होता। आपको एक चीज़ यहाँ पे सिर्फ याद करने वाली ये है कि उत्तर प्रदेश के अंदर पटवारी का नाम उन्नीस सौ बावन में चेंज करके चौधरी चरण सिंह के समय में या चौधरी चरण सिंह ने उन्नीस सौ बावन में इसका नाम पटवारी से चेंज करके लेखपाल कर दिया था। ठीक है, तो अब आगे आइए हम जानते हैं कि लेखपाल के कार्य क्या होते हैं। लेखपाल के कार्य के बारे में अगर हम देखेंगे तो आपको लेखपाल के कार्य के बारे में पता होना चाहिए। मैंने आपसे बताया कि लेखपाल राजस्व का उपनिरीक्षक होता है, राजस्व उपनिरीक्षक होता है। क्या होता है? राजस्व उपनिरीक्षक की बात होती है, यहाँ पे ये निरीक्षक नहीं होता बल्कि क्या होता है, उपनिरीक्षक होता है। निरीक्षक कौन होता है? तो निरीक्षक होता है राजस्व निरीक्षक हम बोलते हैं कानूनगो को। आपको पता होगा कि कानूनगो क्या है, इसके बारे में हम जब पद सोपान पे आएंगे तो हम इसके बारे में सही से बात करेंगे। और आपका पता, आपको ये चीज़ तो पता ही कि लेखपाल का जितना भी कार्य होता है लगभग ग्रामीण क्षेत्रों में ही होता है, वो ग्रामीण क्षेत्रों में ही काम करता है। ग्रामीण क्षेत्र से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, भूमि का लोखा जोखा करना और फिर भूमि में क्या है, क्या फसल हो रही है, क्या नहीं बोया गया है, ये भूमि किसके नाम की है, किसके नाम में जाएगी, कोई दूसरा किससे खरीद रहा है, क्या नहीं कर रहा, ये सारी चीज़ें कौन करता है, लेखपाल ही करता। तो इस तरह से हम ग्रामीण क्षेत्रों का जमीनी कर्ता भी इसको हम बोल सकते हैं। यहाँ पे इस लाइन का मतलब हम यहाँ से ये सीधा सीधा समझ सकते हैं। और दूसरा क्या है कि ग्रामीण क्षेत्रों से राजस्व के लिए सरकारी सब सरकारी सबसे छोटा प्रशासनिक पद होता है। तो ये मैंने आपसे बताया ना कि राजस्व की वसूली करना होगा तो सीधा जाके जिलाधिकारी नहीं करेगा, ठीक है, सीधा जिलाधिकारी नहीं करेगा, सीधा कलेक्टर जाके नहीं करेगा, बल्कि उससे संबंधित जो सबसे छोटा पद बनाया गया वो लेखपाल का बनाया गया, ताकि वो ग्रामीण क्षेत्र से रिलेटेड जितनी भी राजस्व की वसूली है उसको लेखपाल कर सके। और लेखपाल के अंडर भी आता है अमीन, जो हमने आपसे बताया अमीन। ये सारी, ये सबसे अगर, ये अगर ऑप्शन में आता है कि सबसे छोटा पद कौन सा है, अगर अमीन दिया हुआ तो आपको टिक यहाँ पे इसको सही मारना होगा, लेकिन अगर लेखपाल लिख के आता है तो वो सही हो जाएगा। और यहाँ पे याद रखिएगा कि राजस्व लेखपाल की बात हो रही है, चकबंदी लेखपाल की बात नहीं हो रही। अभी हम लोग जब पद सोपान में बात करेंगे तो वहाँ पे जब डिफरेंस देखेंगे लेखपाल, राजस्व लेखपाल और चकबंदी लेखपाल में क्या अंतर होता है, इन सारी चीज़ों को हम लोग वहाँ पे अच्छे से डिफाइन करेंगे। और इसका काम यही सारी, और साथ ही साथ ये करता क्या है कि ग्रामीण क्षेत्रों से सीधा संवाद स्थापित करता है। कैसे? सरकार से और ग्रामीण क्षेत्रों का जो संबंध होता है लेखपाल से बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ होता है, इसलिए लेखपाल को सही होना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो अगर सही नहीं होगा तो सरकार ग्राम, ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों से जुड़ ही नहीं पाएगी सही से, उनका कार्य सही से कर ही नहीं पाएगी। पता लगा किसी का आय प्रमाण पत्र बनाना है, लेखपाल अगर क्रोधित हो गया, उससे नहीं बना रहा है सही से, तो पता लगा उसका आय प्रमाण पत्र ही नहीं बन रहा है, तो सरकारी योजनाएँ उसका लाभ ही वो नहीं पा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब किसी की ज़मीन किसी के नाम है, लेखपाल ने किसी और के नाम कर दिया, तो ये ज़रूरी है कि लेखपाल को सही होना चाहिए यहाँ पे। तो लेखपाल के कार्य एक तरह से देखा जाए क्या होते हैं, तो लेखपाल के कार्य आपको पता होना चाहिए। लेखपाल के कार्य ग्रामीण क्षेत्रों से जुड़े हुए होते हैं, जैसे भूमि का लेखा जोखा करना, भूमि की क्या पैदाइश हुई, भूमि में क्या बोया गया, उस ग्रामीण क्षेत्र में कितनी वर्षा हुई, कितनी फसल उगी, किस चीज़ की फसल उगी, है ना। फिर फसल से आपदा में अगर सारी चीज़ें हो गई तो फसल ख़राब हो गई, जैसे गिरदावरी आप आगे पढ़ेंगे शब्द आता है, लेखपाल का इसी से रिलेटेड है। तो गिरदावरी तय सरकार आदमी को मुआवजा देती है फसलों में जब फसलें खराब हो जाती हैं, तो गिरदावरी भी लेखपाल द्वारा ही तैयार की जाती है। तो अगर उसने गलत गिरदावरी बना दी, आपका नाम हटा दिया, तो आपको सरकार द्वारा जो भी योजनाएँ हैं, फल मिलना है, उसका आपको मिलेगा नहीं। तो लेखपाल के कार्य में बहुत सारी चीज़ें मेंशन होती हैं। तो हम आगे आगे जैसे भी पढ़ेंगे तो लेखपाल संबंधित कुछ शब्दावलियाँ भी हैं। जब आप शब्दावलियाँ पढ़ेंगे तो लेखपाल के कार्य आपके वहाँ पे अपने आप सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो लेखपाल के कार्य के बाद आगे हम आते हैं कि लेखपाल और इसका जो पद सोपान है वो क्या होता है। लेखपाल का पद सोपान देख लेना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और वहीं पे हम लोग लोग चकबंदी लेखपाल और राजस्व लेखपाल के बीच में अंतर भी डिफाइन कर। तो आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि लेखपाल का पद सोपान क्या होता है। और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि हमने अलग-अलग दोनों चीज़ें लिख दी हैं, एक तरफ राजस्व लेखपाल को मेंशन कर दिया, एक तरफ चकबंदी लेखपाल को मेंशन कर दिया। तो इससे पहले इन दोनों के बीच में हम डिफरेंस देख लेते हैं कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस होता क्या है। पद सोपान जाने इससे पहले हम जान लें कि इन दोनों में अंतर क्या होता है, क्या होता है ये सारी चीज़ें इनके दोनों के बीच में। तो आपको एक चीज़ पता होगी कि जो राजस्व लेखपाल होता है या चकबंदी लेखपाल क्या होता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि चकबंदी लेखपाल क्या होता है। तो चकबंदी लेखपाल जो होता है ना, उसका सबसे बड़ा कार्य क्या होता है। सबसे पहली बात तो ये कार्य जो करेगा यह चकबंदी विभाग के अंतर्गत कार्य करेगा, ठीक, यह चकबंदी विभाग के अंतर्गत कार्य करेगा और ये राजस्व विभाग के अंतर्गत कार्य करेगा। तो इन दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस तो यही हो गया, चकबंदी विभाग के अंदर चकबंदी लेखपाल और राजस्व विभाग के अंदर राजस्व लेखपाल कार्य करेगा। उसके बाद चकबंदी लेखपाल का जो कार्य होता है, इसका प्रमुख कार्य क्या होता है कि ग्रामीण क्षेत्रों से जितनी भी भूमि है जो ग्रामीण क्षेत्रों की और जो इधर उधर बिखरी हुई है, जैसे कि किसी की भूमि कहीं है, मान लीजिए ये एक खेत रहा, ये एक खेत रहा, ठीक, तो किसी की ये ए है, ये बी है, अगर इन दोनों की खेत को भूमि कहीं कहीं एक दस किलोमीटर की दूरी पे है या कहीं दो किलोमीटर की दूरी पे है, एक दूसरी दो किलोमीटर कहीं ये एक साउथ में है तो एक नॉर्थ में है, इस तरह अगर है तो वो चकबंदी लेखपाल का कार्य होता है कि वो बताए कि इसकी भूमि यहाँ पे है, अगर आपकी भूमि को एक जगह पे एक चक बना दिया जाए और वही दोनों भूमि के बराबर आपको एक जगह पे दोनों भूमि दे दी जाए, तो इस तरह वो चकबंदी भूमि का क्या करता है, चकबंदी करता है। चक मतलब होता है चक को अलग अलग चक को एक जगह पे लाके, मतलब इधर उधर जो बिखरी हुई खेती है उसे योग्य खेती योग्य जो भूमियाँ हैं उसके छोटे छोटे टुकड़ों को मिला देना ही और कृषि योग्य उसको भूमि बना देना, यही होता है चकबंदी लेखपाल का कार्य। और साथ ही साथ ये फसल का डेटा रखता है, ठीक है, कृषि योग्य जितनी भी भूमि है उसका नक्शा बनाता है, उसको कंप्यूटरीकृत करता है। अब तो वर्तमान में ये सारी चीज़ें हो गई, और भूमि का रिकॉर्ड रखता है कि भूमि क्या कैसी कहाँ पे, तो ये चकबंदी लेखपाल का कार्य होता है। और चकबंदी लेखपाल के नीचे पद सोपान अगर हम देख लें तो आपको पता होगा चकबंदी लेखपाल जो होता है वो सीधा किसको अपनी रिपोर्ट देता है, वो चकबंदी कानूनगो को देता है। और चकबंदी कानूनगो किसको अपनी चकबंदी कानूनगो अपनी रिपोर्ट किसको देगा, वो सहायक चकबंदी अधिकारी होगा, जिसको हम बोलते हैं एसीओ। इसको हम एसीओ भी बोलते हैं, असिस्टेंट चकबंदी ऑफिसर बोलते हैं। उसके बाद ये सीधा चकबंदी अधिकारी के अंतर्गत आता है, और चकबंदी अधिकारी जिसे हम सीओ बोलते हैं, चकबंदी ऑफिसर, और ये सीधा बस जो बंदोबस्त चकबंदी अधिकारी होता है उसको अपनी रिपोर्ट देता है। तो ये पद सोपान होता है चकबंदी लेखपाल का। और चलिए ठीक है, ये तो पद चकबंदी लेखपाल का पद सोपान हुआ। अब हम जानते हैं राजस्व लेखपाल के बारे में। तो राजस्व लेखपाल के बारे में आपको मैंने बताया कि ये इसे क्या हम बोलते हैं, राजस्व उपनिरीक्षक, उपनिरीक्षक है ये, ठीक। तो अगर ये उपनिरीक्षक है तो निरीक्षक कौन होगा, तो राजस्व निरीक्षक हम बोलते हैं कानूनगो को, ठीक। कानूनगो को सीधा एग्जाम नहीं होता है, आप लोगों को पता होगा, इससे पहले भी एक बार चुनाव हुआ, सॉरी एग्जाम हुआ था, तो एग्जाम में क्या हुआ कि लेखपाल लोगों ने विद्रोह कर दिया <laughs> एक तरह से विद्रोह ही बोलेंगे या उपद्रव इन्होंने शुरू कर दिया कि आप कानूनगो का सीधा एग्जाम नहीं करवा सकते। क्यों? क्योंकि जो राजस्व के लेखपाल जो होते हैं, यही जब इनका प्रमोशन होता है तो वो जाके कानूनगो बनते हैं, ठीक। तो वो राजस्व निरीक्षक बनते हैं, राजस्व उप निरीक्षक से निरीक्षक बनते हैं। अगर वो बोले कि अगर आप सीधा सीधा एग्जाम करवाने लगे तो जितने भी उप निरीक्षक हैं राजस्व के, वो तो कभी निरीक्षक बन ही नहीं पाएंगे, कानूनगो बन ही नहीं पाएंगे। इसीलिए फिर बाद में क्या किया गया कि कानूनगो का एग्जाम कराना बंद कर दिया गया। अभी वर्तमान में सिर्फ राजस्व लेखपाल का एग्जाम होता है। और उसके बाद फिर कानूनगो, और एक चीज़ याद रखिए कि जितनी भी लेखा जोखा, जितनी भी राजस्व रिलेटेड रिपोर्ट है, ये सारी चीज़ें ये सिर्फ कानूनगो को देगा, इसके बाद इससे किसी से मतलब नहीं होता, ये सिर्फ कानूनगो को देता है। और फिर कानून कानूनगो का कार्य होता है कि वो अपनी रिपोर्ट किसको दे, नायब तहसीलदार को। नायब तहसीलदार को इसका कार्य होता है कि अपनी नायब तहसीलदार को अपनी रिपोर्ट यहाँ पे पहुँचाए। और नायब तहसीलदार आपको पता ही होगा कि ये यूपी पीसीएस के थ्रू सिलेक्ट होने वाला अधिकारी है, जो कम रैंक रैंक के होते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं तो वो सीधा बनते हैं। और फिर नायब तहसीलदार एक चीज़ आपको यहाँ पे थोड़ा सा सुन के आश्चर्य होगा कि ये सबसे छोटा न्यायिक पद है। नायब तहसीलदार जो होता है वो सबसे छोटा न्यायिक पद होता है। सोचिए कि इतनी कम पोस्ट पे होते हुए वो न्यायिक पद रखता है अपने पास। न्याय की चीज़ें जो राजस्व रिलेटेड होते हैं उनका भी अधिकारी अपने पास रखता है, मतलब न्यायिक पद है एक तरह से नायब तहसीलदार का। और नायब तहसीलदार और तहसीलदार में कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं होता। आप देखे होंगे किसी तहसील में कभी-कभी नायब तहसीलदार भी मिलते हैं, कभी तहसीलदार मिलते हैं, कभी कभी ऐसा होता है कि नायब तहसीलदार ही पूरी तहसील को चला रहा होता है, तहसीलदार होता ही नहीं है। तो इन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, इन दोनों को सेम ही होता है। और इनका कार्य यही है कि तहसील स्तर पर जितना भी राजस्व है उसको इकट्ठा करने वाला ये अधिकारी होते हैं, ये दोनों, ठीक है। अब ये अपनी रिपोर्ट किसको पहुंचाएंगे? उप जिला अधिकारी के पास, एसडीएम के पास। ये तो आपको पता ही होगा कि एसडीएम कभी-कभी यूपी पीएससी के थ्रू सिलेक्ट होते हैं, ये सारी चीज़ें। और फिर एसडीएम सीधा अपनी रिपोर्ट देता है जिलाधिकारी को। तो जिले के अंदर जितना भी राजस्व इकट्ठा किया जाएगा वो जिलाधिकारी या कलेक्टर जिसको हम बोलते हैं वो इकट्ठा करता है। और आपको कलेक्टर कैसे बनते हैं ये आपको पता ही होगा कि यूपीएससी के थ्रू एग्जाम लिया जाता है और उसी में जो आईएएस रैंक लाते हैं, आईएएस में जिनको सिलेक्शन होता है वही आगे चल के जिलाधिकारी बनते हैं और कलेक्टर का पद संभालते हैं। तो यहाँ पे इनका हमने पद सोपान देख लिया, इनका कार्य देख लिया, ये सारी चीज़ें क्या हैं। तो आज के वीडियो में हम इतना ही रखते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा नहीं तो। अब अगले में हम रखेंगे कि लेखपाल का क्या होता है, लेखपाल का पद क्या है, सॉरी लेखपाल का जितने भी कार्य जो करते हैं उसमें खसरा, खतौनी, गिरदावरी है ना, म्यूटेशन या फिर दाखिल खारिज करवाना, ये सारी चीज़ें इनके जो लेखपाल संबंधी शब्दावलियाँ हैं इनके बारे में जानेंगे। लेकिन उससे पहले हम गांव के बारे में थोड़ा सा जानेंगे कि गांव क्या होता है, ग्रामीण क्षेत्र क्या होता है, इनके बारे में एक ब्रीफली ले लेंगे। बाकी ये सारी चीज़ें ग्राम सभा, ग्राम पंचायत, ये सारी चीज़ें जब हम लोग त्रिस्तरीय पंचायती व्यवस्था पढ़ेंगे तो वहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो इस वीडियो को आप जितना भी हो सके शेयर करें क्योंकि मैंने इसमें बहुत मेहनत की है। अगर अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो मैं आगे भी वीडियो बनाऊंगा और बाकी फिर देखते हैं क्या होता है। Thank you video देखने के लिए।